दोस्तों नमस्कार यह है ओडी इट्रॉन जी टी यह देखें आरेस इट्रॉन जी इसके बारे में कंप्लीट इंफोर्मेशन मैं देने वाला हूं और कैसे हमारे टेक्नलोजी चेंज होने वाली है अभी मैं आपको बताऊंगा क्योंकि यह सभी कुछ रिलेट करता दोस्तों यह जो दुबई एक्सपो है यह हमारा सब टेक्नलोजी बेस्ट है टेक्नलोजी बेस्ट कैसे है अभी इलेक्रिक गाडिया है सबसे बड़ा कोस्टिन आपको और मेरा सभी का जैसे टाटा की गाड़िया भी आ चुकी है चार्जिंग को लेकर सबसे बड़ी प्रोब्लम है अगर गई चार्जिंग में प्रोब्लम आगी तो क्या होगा से पहले तुम आपको गाड़ी दिखाता हूं यह है ओडी आर एस ट्रॉन जीटी यह आप प्रोब्लम करें ते सोल होने वाली है चार्जिंग की उसके बारे में आपको बताउ गाँगा यह आपर जो sealed Indian उनसे पूछा था तो यहआप देखएं यह हैं celebrating स्टेशन स्यमृं के चार्जिंग स्टेशन एसे जो चार्जिंग स्टेशन थे और हो आने Conse से में हर मोल और कोफी शोप के आसपास या फिर जो है अपना जो रेजिदेंशिल एरिया होता है जहां पर भी हम गुमने जाते हैं गाड़ी पार्क करते हैं फिर गाड़ी के जो पार्किंग होती है पार्किंग के आसपास वो charging stations ये charging stations इस तरह से ये लगने वाले हैं और अगर आप घर प तो आने वाले टाइम में गुवर्मेंट क्या करेगी यह जो चार्जिंग स्टेशन ही आप देख रहे हैं इस तरह के आप जितनी भी हमारी पार्किंग्स हैं शोपिंग मॉल्स हैं या फिर और कहीं हम जाते हैं गुमने फिर फिलों मुवी बगरा देखने जाते हैं तो वहां पर पार्किंग में आप गए आप कोफी पिने गए आप 20-30-40 मिनट बैचते हैं वहां पर तो वहां पर आप जो है अपनी गाड़ी को चार्ज कर लेंगे आपकी गाड़ी में इलेक्रिस्टी बचे 30 परसें 40 तो आगें 60 परसेंट हो जाएगी 80 परसेंट हो जाएगी क्यों और यह है ओडिका एडिशन पहुती खुबसूरत एडिशन है यह आप देखें आरेस इट्रोन जीटी तो यह दोस्तों दुबई एक्सपो से एक और छोटी सी इन्फोर्मेशन और वीडियो आपके लिए इस तरह की और अलग-अलग वीडियो जो है मैं लेके आता रहता तो वहाँ पर आप वीडियो अगर आपको पसंद आयो तो लाइक जलूर करें दोस्तों कि बड़ी मेंद से एक एक टेक्नलोजी के बारे में मैं आपको बताऊंगा और और भी बहुत सारी टेक्नलोजी हैं दोस्तों जो आने वाली हैं जैसे एलेक्ट्रिक ट्याजियो जैस बने मात्रम, नमस्ते इंडियो